दोस्तों मैं बन गई लेबर और ये देखिए लोलो बन गए मिस्त्री। अब हमने जाकर कार करी, असली लेबर उबर भाग गए हैं। अब का करी, हमने इनके बनाई पड़ी। अब वीडियो में आप लोग बने रहिए, देखिए। और हमारा वीडियो पूरा देखिए, वीडियो का मज़ा लीजिए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Mr Vishnuraj आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों। और ये मेरी कांतम्मा, ये मेरी बीबी, ये है मेरी बीबी। अब बोलो।
नमस्कार दोस्तों, मैं मालती चौहान आप सभी का स्वागत करती हूँ।
और दोस्तों आज जो है कल हम लोग का काम बंद था क्योंकि बारिश हो रही थी, बारिश हो गई थी। आज भी काम बंद ही है। बाकी इधर हमारे मौसा आए थे जो वहाँ जोड़ रहे थे, बाकी कहीं गए हैं, अभी आएंगे उसके बाद जोड़ेंगे। इधर हमारी बीबी है और हमारे बीबी का किचन का सेटरिंग हो गया है। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं। आओ, अभी सेटरिंग वहाँ हो गया है जो कि मैं खुद किया हूँ सेटरिंग को, मैं खुद किया हूँ ना मालती।
हम का जाने तू बाटा बड़ा करेला।
<laughs> देख सकते हैं दोस्तों सेटरिंग का ये है जो कि यहाँ, यहाँ से जो है जहाँ भाई बैठा उसके इधर यहाँ बर्तन धोने वाला बनेगा और ये सीधा है पूरा खाना बनाने के लिए। मैं दिखाता हूँ पूरा घर किस तरह हो गया है बैक कैमरा करके। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा किचन जो कि सेटरिंग हो गया है और इधर एक रूम हो गया है जो कि दरवाज़ा भी इसमें लग गया है और यहाँ से बाहर वो अंदर की तरफ खुलेगा, ये भी इधर अंदर की तरफ बंद होगा, मतलब दोनों अंदर की तरफ खुलेगा। और ये लग गया है दूसरे कमरे का। बाकी इसमें भी पार्ट बन चुका है दीवार बनाने का, ऊपर अभी लगेगा, अभी थोड़ा और ढलाएगा, उसके बाद छत के बराबर आएगा। और इधर देख सकते हैं अपना तीसरा कमरा हो गया है इधर भी। और ये स्टूडियो है हमारा जो कि जो भी भाई लोग आप लोग आएंगे हमारे घर तो इसी में बैठाएंगे आप सभी को। और इधर है ये जब घर पूरा बन जाएगा तो ये वो सारा जो है इस छत का इसे हटा के और यहाँ से सीधे पूरा निकालेंगे। मतलब जो पीछे यहाँ पर जो देख सकते हैं टीना दिख रहा है वो टीना भी हटा दिया जाएगा, पूरा खाली का खाली दिखेगा आगे से। और ये जो है यहाँ पर दीवार लगेगी। और इधर अभी उसके बाद दोस्तों कुछ भाई लोग पूछ रहे थे तो चलिए हम बताते हैं। पूछ क्या रहे थे दोस्तों, मैं खुद बता रहा हूँ कि आपका लैट्रिन बाथरूम कहाँ बनेगा, स्वच्छ भारत अभियान का नियम पालन नहीं कर रहे हैं, ये है वो है, मतलब कह रहे थे, कमेंट आया था इसके पहले। तो दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ ये जो ज़मीन है, रुकिए मैं दिखाता हूँ दोस्तों। देख सकते हैं ये जो ज़मीन है यहाँ पर बनेगा अपना लैट्रिन बाथरूम और यहीं से सीढ़ी चढ़ेगी, पीछे होते हुए जाएगा, मतलब यहाँ से सीढ़ी चढ़ेंगे और जाएंगे सीधे छत पर। और इधर देख सकते हैं स्पेस जो है, ये जो खम्मा दिख रहा है, खम्मा से 9 इंच इधर है, वहाँ से अपना मतलब ज़मीन है पूरा अभी कम से कम 7 फुट बचा है उसके बाद। और इधर ये सब रहेगा पूरा व्यवस्था। और देख सकते हैं दोस्तों हमारे घर का लुक क्या अब इस समय लग रहा है, बताइएगा दोस्तों। वहाँ 2 रूम और इधर 2 रूम और एक ये टोटल 6 रूम बनवाया है, जिसमें किचन बाथरूम किचन किचन तो बन गया, बाथरूम लैटरिन बाहर से होगा यहाँ, इस दीवार के पार यहीं से साइड से बनेगा और पीछे तक बनेगा दोस्तों। तो बस मेरे घर का यही लोकेशन है, यही नक्शा है और बाकी मज़ा है दोस्तों। बस आप लोगों की दुआ से आज मैं अगर यहाँ तक हूँ तो दोस्तों प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट करिए। और चलिए थोड़ा मस्ती करते हैं अपनी फूलन फूलन देवी से कि क्या है। मालती, ये बताओ कब तक घर बन जाई?
हम्म।
हाँ?
हम का जानी
के जानी तब?
मिस्त्री लोग जनी।
अच्छा बताओ घर में हम लोगों का जब नया मेहमान आएगा तो गृह प्रवेश उसी से किया जाएगा ना?
हम्म हम्म।
हाँ? अच्छा ही बताओ इधर।
तो अधिक बनले ना रही तोर घर नहीं बनी।
बन जाए। अरे तो जब वो चले लग रहे तब न गृह प्रवेश होई। हाँ? तब हमारे मेहरारू खाना वहीं बनाए भैया, वही में। तो दोस्तों बता रहा हूँ, ये कमरा है चौदह गुड़े पंद्रह का, ये है बारह गुड़े पंद्रह का साइड का जो है, ये वाला है बारह गुड़े पंद्रह का, और ये है दस बाई आठ का, और ये भी है दस बाई आठ का। टोटल है हमारा लगभग बता रहे हैं ते तेरह और सौ स्क्वायर फीट में है। तो दोस्तों हमारा रूम कैसा लगा आप लोग बताएँ, देख सकते हैं मेरे रूम का लोकेशन क्या है दोस्तों और कैसा है। और जो है मुंह इसका मेरे घर का रहेगा मतलब दक्षिण से उत्तर के साइड, मतलब दक्षिण साइड घर है, उत्तर हम लोग निकलेंगे। और उत्तर मतलब कहते हैं उत्तर मुंह द्वार करना सही है, लेकिन दक्षिण मुंह द्वार करना नहीं सही है, इसलिए उत्तर मुंह हम लोग निकलेंगे और यहाँ से आएंगे और इधर अपना ये ये सब हट जाएगा, उसके बाद पूरा का पूरा एकदम दिखेगा दोस्तों। तो दोस्तों दुआ करिए कि मेरा घर जल्दी से बन जाए और बहुत ही अच्छा यूट्यूब हाउस बनेगा। अभी तो लोगो भी बनवाना है उसमें। तो मालती वीडियो के क्या करना है
वीडियो को पूरा देखिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए।
और ये बताओ घर बनते समय कैसा लग रहा है? हाँ, कै इधर देखो कितना अच्छा लग रहा है।
अच्छा। बहुत अच्छा।
एक बार हंस दो, एक बार रो दो, रो।
हम्म। अब नहीं काहे रोई?
<laughs> तो दोस्तों यहाँ पर और जो भी मिस्त्री और लेबर हैं सब अपने ही हैं। और यहाँ पर मेरी बीबी कुछ नहीं करती है, यहाँ बैठ के खाली मूंगफली खाती है। मूंगफली खाती हो ना?
हम्म हम्म।
हाँ, इधर तो देखो, एक बार बोल दो,
तो का करी हम?
बोल दो दोस्तों बाय बाय।
Bye bye.